Hello friends, welcome back to my channel. अगर थोड़ा बहुत धूप के संपर्क में स्किन आती है तो इसे बहुत ज़्यादा स्किन को तो नुकसान नहीं होता, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा धूप के कांटेक्ट में आप रहते हैं तो इसे स्किन काली पड़ जाती है और बेजान सी नज़र आती है। और यही नहीं बल्कि स्किन के जो नेचुरल चमक है वो भी खोने लगती है। तो इसके लिए बेहतर होता है कि जो होम रेमेडीज़ होती है, घर में जो face pack बना के यूज़ किया जाता है, नेचुरल जो तरीके होते हैं वही बेस्ट माने जाते हैं। और क्योंकि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते और ये tanning को तो कंट्रोल करते ही है, इसके अलावा ये स्किन को हेल्दी भी बनाए रखते हैं। और टैन हटाने के लिए सबसे अच्छी चीज़ है कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, जस्ट आपके किचन में ही सारी चीज़ अवेलेबल है जो आपके स्किन के रंगत को निखारने के लिए भी हेल्पफुल होंगे। और अगर जमा जमी हुई कोई गंदगी है या सनटैन की प्रॉब्लम है तो वो भी, उससे भी निजात मिलेगा। हाँ, बट आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को क्लिक कर दें सो that आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और हाँ, कमेंट्स में अपने सुझाव देना बिल्कुल भी ना भूलें। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। टैन होने से क्या होता है कि स्किन काली पड़ जाती है और बेजान सी हो जाती है। तो आज अभी जो face pack मैं बता रही हूँ उसके लिए केसर चाहिए और फुल क्रीम मिल्क चाहिए, या फिर आप मलाई का भी यूज़ कर सकते हो। तो इस केसर से जो क्या होता है कि स्किन का रंग हल्का होता है और चमकदार बनाने में ये हेल्पफुल होते हैं। और जो फुल क्रीम मिल्क होती है या फिर क्रीम अगर आप लेते हो तो ये मॉइस्चराइज करते हैं स्किन को। तो इसके लिए जस्ट आपको केसर के कुछ धागे लेने हैं और थोड़ा दूध लेना है, या फिर क्रीम ले लें या फिर फुल क्रीम मिल्क ले लें। तो इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स कर दें और इस पेस्ट को अपने फेस पे अप्लाई करें, गर्दन पे भी अप्लाई करें, जहाँ जहाँ पे टैन है वहाँ पे अप्लाई करें और सूखने के लिए छोड़ दें। जब 15 से 20 मिनट हो जाए तो नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। और अगर आपको बेहतर रिजल्ट चाहिए तो इस face pack को हफ्ते में एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें। इससे धीरे धीरे चेहरे की रंगत साफ़ होने लगती है। tanning कम करने के लिए टमाटर का यूज़ के दूसरा तरीका है, टमाटर के साथ नींबू का रस का यूज़ करें। तो tanning होने पर क्या होता है, टमाटर और नींबू इन दोनों को, टमाटर को प्यूरी बना लेना है और उसमें नींबू का रस ऐड करना है। क्योंकि टमाटर नेचुरल ब्लीचिंग की तरह यूज़ करता है, नींबू में भी विटामिन सी होती है जो गंदगी हटाने में काफ़ी हेल्पफुल होती है, स्किन वाइटनिंग में हेल्पफुल होती है। तो इन टमाटर का रस और नींबू का रस इन दोनों को मिला करके अगर आप यूज़ करते हैं तो इसे tanning कम करने में ये काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। बस इसे आपको पेस्ट को टमाटर की प्यूरी जो है उसमें टमाटर नींबू का रस जो आपने ऐड किया है उसे चेहरे पे 15 से 20 मिनट तक के लिए अप्लाई करना है। एंड then बीस पंद्रह से 20 मिनट जब हो जाए तो नॉर्मल पानी से इसे वॉश कर लेना है। तो इससे भी tanning की प्रॉब्लम चली जाती है।
tanning हटाने के लिए टमाटर का जो थर्ड यूज़ है, वो शहद के साथ है। तो टमाटर को आप या फिर पीस पीसे नहीं तो भी टमाटर को बीच से आप काट लें और उसमें शहद ऐड कर लें और इसे गोल गोल करके सर्कुलर मोशन में अपने चेहरे पे अप्लाई करना है। जैसे टमाटर को हाफ़ काटना है, उसमें शहद ऐड करना है, ऊपर से शहद लगा देना है और गोल गोल सर्कुलर मोशन में हो गया अपने चेहरे पे या फिर जहाँ पे tanning है उस जगह पे हल्के हल्के हाथों से स्क्रब करना है। और अगर रात में आप ये करते हो देन उसके बाद इसे छोड़ दें, सुबह नेक्स्ट डे फेस को वॉश कर लें। तो इसे tanning हटाने में ये काफ़ी काम करता है। चेहरे जो शहद होता है वो चेहरे की रंगत को निखार बेहतर बनाता है और जो टमाटर होते हैं पिगमेंटेशन को जो प्रॉब्लम है तो उसको सही करती है। तो ये दोनों मिलकर tanning की लड़ाई, tanning को दूर करने का काम करते हैं। नेक्स्ट है शहद और नींबू। तो ये पैक बनाने के लिए नींबू का रस लेना है और शहद लेना है। इन दोनों को इक्वल अमाउंट में ऐड करना है एंड देन इस पेस्ट को अपने फेस पे अप्लाई करना है, गर्दन पे अप्लाई करना है या जिस जगह पे tanning है उस जगह पे अप्लाई करें और 15 से 20 मिनट तक के लिए छोड़ दें। जब 15 से 20 मिनट हो जाए तो नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। तो ये भी हल्का इस ये भी tanning की प्रॉब्लम्स को दूर करने में हेल्पफुल होते हैं। हफ्ते में कम से कम एक बार इस पैक का इस्तेमाल ज़रूर करें। नेक्स्ट है पपीता और शहद। तो इस face pack को बनाने के लिए पपीते का आप चार पांच टुकड़ा लें, उसको पीस लें या मसल दें। पके हुए पपीते लेने हैं, एक कटोरी में उसको मसल दें या फिर पीस लें और उसमें एक चम्मच शहद डाल दें और इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स करके एक पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को जहाँ पे tanning है उस जगह पर अप्लाई करें, 15 से 20 मिनट तक के लिए छोड़ दें, सूखने के लिए छोड़ दें। एंड देन 15 से 20 मिनट जब हो जाए तो नॉर्मल पानी से धोकर ऐसे साफ़ कर लें। तो इससे चेहरे पे, स्किन पे निखार आता है। नेक्स्ट है दही और हल्दी। इन दोनों को एक चम्मच अगर आपने दही लिया है तो उसमें आधा चम्मच हल्दी मिलाएं और इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स करके tanning वाली जगह पे अप्लाई करते हैं। एंड देन 15 से 20 मिनट तक के लिए सूखने के लिए छोड़ दें। जब 15 से 20 मिनट हो जाए तो इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। तो इससे भी tanning हल्की होने लगती है और हफ्ते में अगर दो बार इस पेस्ट का इस्तेमाल ज़रूर करें तो इससे धीरे धीरे tanning की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी।
tanning हटाने के लिए टमाटर का यूज़ चीनी के साथ करें। तो इसके लिए टमाटर को पीस लेना है, प्यूरी बना लेना टमाटर का, और उसमें थोड़ा सा एक चम्मच चीनी मिला देना है और ये स्क्रब तैयार हो जाएगा आपका। तो इसे चेहरे पे अप्लाई करें और हल्के हल्के हाथों से एक से दो मिनट तक मसाज करना है एंड then इसे 20 मिनट तक के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है। तो जब 20 मिनट हो जाए देन इससे क्या होता है कि डेड स्किन सेल्स रिमूव होती है और चेहरे की रंगत सुधरती है। तो 20 मिनट पिगमेंटेशन भी कम होती है। तो 20 मिनट जब हो जाए तो नॉर्मल पानी से फेस को वॉश कर देना है। तो इससे tanning कम करने में ये काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। नेक्स्ट है खीरा और आलू। खीरा का भी मौसम चल रहा है। खीरा जो होता है ना वो स्किन को हाइड्रेशन हाइड्रेट करता है और आलू के रस से स्किन में ये ब्लीचिंग एजेंट की तरह काम करता है। तो जिस स्किन के जिस एरिया में धूप का असर ज़्यादा है, उन इन दोनों चीज़ों को, खीरा का रस और आलू, इन दोनों चीज़ों को मिलाकर अगर आप उस जगह पर लगाते हैं, हाँ खीरा का रस जितना ले रहे हैं, एक चम्मच अगर आपने खीरा का रस लिया तो एक चम्मच ही आलू का रस लेना है, इक्वल अमाउंट में दोनों लेना है। देन रुई की हेल्प से अपने फेस पे अप्लाई करें या उन जगह पर जहाँ पर tanning है वहाँ पर अप्लाई करें, पंद्रह मिनट तक के लिए छोड़ दें, पंद्रह मिनट बाद वॉश कर लें। तो इससे भी tanning की प्रॉब्लम चली जाती है। नेक्स्ट है tanning दूर करने के लिए टमाटर के साथ बेसन का उपटन बनाकर यूज़ कीजिए। तो टमाटर को इस ये भी बनाना बिल्कुल आसान है। जस्ट टमाटर को पीस लेना है, उसका रस निकाल लेना है, उसे एक चम्मच बेसन मिला देना है और जब एक गाढ़ा स्मूथ पेस्ट बन जाए देन इस पेस्ट को अपने face pack की तरह अपने फेस पे अप्लाई करना है या जिन जगहों पे tanning की प्रॉब्लम्स हो गई है वो उस जगह पे अप्लाई करना है और पंद्रह से बीस मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है। एंड देन पंद्रह से बीस मिनट हो जाए तो नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। तो इससे भी डेड स्किन सेल्स रिमूव होती है और tanning को ये हल्का करते हैं और धीरे धीरे तो tanning की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। Tanning दूर करने के लिए टमाटर के साथ आलू का यूज़ कीजिए। तो चेहरे को या जहाँ पे tanning है उसको दूर करने के लिए आलू और टमाटर इन दोनों का इस्तेमाल करना, इसे करने से tanning की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। तो आलू का रस निकालना होता है, आलू का कद्दूकस करके उसका रस निकालना होता है एंड देन टमाटर का भी रस, टमाटर का गूदा लेना है, टमाटर प्यूरी लेना है और इन दोनों आलू का रस, टमाटर प्यूरी दोनों को मिक्स कर देना है एंड इन दोनों को अपने tanning वाली जगह पे या फेस पे अप्लाई करना है। जब ये सूख जाए तो नॉर्मल पानी से फेस को वॉश कर लेना है। तो इससे भी tanning की प्रॉब्लम्स चली जाती है। ये स्किन वाइटनिंग की तरह काम करते हैं।
tanning कम करने के लिए दही और टमाटर का face pack यूज़ कीजिए। तो इस face pack को बनाने के लिए दही और टमाटर की ज़रूरत पड़ेगी। दही में चूँकि लैक्टिक एसिड होता है जो स्किन को निखारने का काम करता है, और टमाटर होता है तो इस टमाटर पहले क्या करना है कि आपको टमाटर का कद्दूकस कर लेना है या टमाटर का रस को एक कटोरी में लेना है। अब इसमें एक चम्मच दही मिला देना है और इस face pack को करीब 15 से 20 मिनट तक के लिए अपने फेस पे अप्लाई करना है। और जब 15 से 20 मिनट हो जाए तो नॉर्मल पानी से वॉश कर लें, तो इससे भी स्किन में निखार आता है।
ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।